नमस्कार, मैं खुशी मित्तल और आप देख रहे हैं N27 News. Bharat ने अमेरिका और कई प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के साथ मिलकर शनिवार 9 सितंबर को एक महत्वाकांक्षी भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे की घोषणा की। इसी के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कनेक्टिविटी पहल को बढ़ावा देते हुए सभी देशों की सद्भावपूर्णता और क्षेत्रीय अखंडता के सम्मान पर जोर दिया। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से इतर भारत, अमेरिका, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, फ्रांस, जर्मनी, इटली और यूरोपीय संघ के नेताओं की ओर से संयुक्त रूप से नए आर्थिक गलियारे की घोषणा की गई, जिसे चीन की बेल्ट एंड रोड पहल के विकल्प के रूप में देखा जा रहा है। इन देशों ने भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे की स्थापना के लिए समझौता ज्ञापन पर दस्तखत कर दिए हैं, जिससे एशिया, अरब की खाड़ी और यूरोप के बीच बढ़ी हुई कनेक्टिविटी और आर्थिक एकीकरण के माध्यम से आर्थिक विकास को बढ़ावा मिलने की उम्मीद है। कार्यक्रम में अपनी टिप्पणी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्ज के बोझ के बजाय फाइनेंशियल फैसिलिटी को बढ़ावा देने के साथ-साथ कनेक्टिविटी परियोजनाओं में पर्यावरण संबंधी सभी दिशा निर्देशों को पालन करने पर जोर दिया है। इसी के साथ पीएम मोदी ने कहा कि भारत कनेक्टिविटी को क्षेत्रीय सीमाओं तक सीमित नहीं करता है, क्योंकि उसका मानना है कि कनेक्टिविटी आपसी विश्वास को मजबूत करती है और अहम भूमिका निभा सकती है। इस पहल में दो अलग-अलग गलियारे शामिल होंगे। पूर्वी गलियारा जो भारत को पश्चिमी एशिया मध्य पूर्व से जोड़ता है और उत्तरी गलियारा जो पश्चिमी एशिया या मध्य पूर्व को यूरोप से जोड़ता है। आसान तरीके से समझे तो ये गलियारा भारत को मिडिल ईस्ट, मध्य पूर्व और आखिरी में यूरोप से जोड़ेगा। रेलवे मार्ग के साथ प्रतिभागियों का इरादा बिजली और डिजिटल कनेक्टिविटी के लिए केबल बिछाने के साथ-साथ स्वच्छ हाइड्रोजन एक्सपोर्ट के लिए पाइप बिछाने का है। ये गलियारा क्षेत्रीय आपूर्ति कड़ियों को सुरक्षित करेगा, व्यापार पहुंच बढ़ाएगा, व्यापार सुविधा में सुधार करेगा और सोशल, एनवायरमेंटल और सरकारी प्रभावों पर बढ़ते जोर का समर्थन करेगा। साथ ही इस पहल के लॉन्च को पीएम मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन समेत सभी भाग लेने वाले देशों के नेताओं ने ऐतिहासिक बताया। वहीं ये कदम वैश्विक व्यापार के लिए गेम चेंजर हो सकता है। इससे पहले अमेरिका के उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जॉन फाइनर ने पत्रकार से कहा था कि नए आर्थिक गलियारे वाली इस डील से क्षेत्र के निम्न और मध्यम आय वाले देशों को फायदा होगा और वैश्विक कॉमर्स में मध्यम पूर्व की अहम भूमिका हो सकेगी। वहीं आपको बता दें, ये घटनाक्रम एक महत्वपूर्ण समय पर हुआ है, क्योंकि जी ट्वेंटी साझेदारों में शामिल विकासशील देशों के लिए वॉशिंगटन को एक अल्टरनेटिव पार्टनर्स और इन्वेस्टर के रूप में पेश करके अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन वैश्विक बुनियादी ढांचे को लेकर चीन की बेल्ट एंड रोड पर पहल का मुकाबला करना चाहते हैं। आर्थिक गलियारों की घोषणा से पहले अमेरिकी अधिकारियों ने कहा था कि इसका उद्देश्य मध्य पूर्व के देशों को रेलवे से जोड़ना और उन्हें बंदरगाह के माध्यम से भारत से जोड़ना है।
इससे शिपिंग समय लगता है और फ्यूल के इस्तेमाल में कटौती करके खाड़ी से यूरोप तक ऊर्जा और ट्रेड फोलियो में मदद मिलेगी। फाइनर ने कहा था कि अमेरिका की नज़र से ये समझौता पूरे क्षेत्र में तापमान कम करेगा और जहां हम देखते हैं टकराव से निपटने में मदद मिलेगी। रेल एंड शिपिंग कॉरिडोर देशों को ऊर्जा उत्पादों समेत ज़्यादा व्यापार के लिए सक्षम बनाएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।